किसान भाइयों नमस्कार, malwa farm में आपका स्वागत है जी। वीडियो बना रहे हैं गुरविंदर भाई के पास, मंडी डबवाली पे अभी मौजूद हैं हम। ये मंडी पूरी India की सबसे बड़ी मंडी है और अगर आपने सबसे ज़्यादा सस्ते पशु खरीदने हैं तो इस मंडी पे विजिट करके आप पशु खरीद सकते हो। पशु खरीदने के लिए गुरविंदर भाई का स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, इनको कॉल करके ब्रीडेड जो गायें हैं ज़्यादातर ब्रीड पे काम करते हैं। गर्मी में भी ब्रीड मिलेगी, सर्दी में तो ब्रीड रखनी रखनी है। ब्रीडेड गायें खरीदने के लिए इनके साथ संपर्क कर सकते हो। कैसी कैसी ब्रीड होती है वो इनकी पहले भी malwa farm पे काफ़ी वीडियो आ चुकी है। आज भी चार पांच गायें हम आपको चलाकर दिखाएंगे। गुरविंदर भाई नमस्कार, क्या हाल है जी?
नमस्कार सर जी। बढ़िया सर।
काम कैसा चल रहा है?
काम सर देखो, अच्छा काम करोगे तो अच्छा। हमारे लिए सर्दी भी एक है और गर्मी भी एक है। क्यों एक है सर? हमने गर्मियों पे भी ब्रीड पे के काम किया और सर्दियों में भी ब्रीड पे काम किया सर। ब्रीड और क्रॉसिंग बाय में कंपैरिजन करेंगे तो डाइट प्लान सेम रहता है सर, और Milking का डिफरेंस आ जाता है। और अगर ब्रीड वाली खाएगी तो आप Milking खाएगी, क्रॉसिंग वाली खाएगी वो बॉडी वेट जरूर बनाएगी, पर Milking जितना उसकी कैपेसिटी उतना ही करेगी सर।
आज कितनी गायें सेल कर रहे हो?
ये फोर गाय है सर, यूपी में जा रही है सर।
और कहाँ के कस्टमर हैं?
गाय तो कस्टमर है सर कश्मीर का ट्वेल्व गाय का और सोनीपत का है सर। ऐसे ऐसे अलग अलग स्टेट के सर कस्टमर और अलग अलग स्टेट के ऑर्डर पेंडिंग में पड़े सर।
गायें चलाने से पहले कोई नया टॉपिक किसानों के साथ शेयर करना चाहूँ।
टॉपिक तो यही है सर, अभी सेल भी कर लेता कोई, हर कोई बेच भी लेता, ब्रीड भी बेच लेता, सेल भी बेच लेता। टॉपिक यही है सर, इनका लोडिंग का फ़र्क रहता है। जैसे मतलब गर्मियों में लोडिंग है जो लेट करनी पड़ती है सर, सुबह जल्दी उतारनी पड़ती है। ऐसे ऐसे इनको प्रोटीन सी वगैरह ऐसे कैल्शियम अच्छे दे दूँ के सर, फिर जो इनकी गर्मी अपना हो सर, ऐसे प्रोडक्ट दे के फिर हम लोडिंग करते हैं सर। ऐसा नहीं भी गर्मियों में भी वैसी लोडिंग हो जाए, क्योंकि लोडिंग के समय भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है गर्मियों में सर।
कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए कि गायें रास्ते में डेड ना हो, या गायें बीमार ना हो, या गायें वहां जाकर दूध ना कम करें?
सर पहली बात तो गाय को हर स्टॉपेज पे सौ सौ एम एल प्रोटीन सी चाहिए सर, जो हमारा एक्सपीरियंस बोलता है। हर स्टॉपेज पे प्रोटीन सी चाहिए और गाय के नीचे मिट्टी ज़्यादा होनी चाहिए गर्मियों में, मिट्टी ज़्यादा होनी चाहिए, गाय रिलैक्सेबल भी। अगर गाड़ी में टेन गाय आती है ना तो एट डालो, ट्रांसपोर्ट का लालच मत करो। अगर टेन गाय आती है तो एट डालो ताकि इनको आराम से रिलैक्सेबल फील करके गाय जाए सर। और सुबह जल्दी कहीं भी आपको मान लो सुबह शाम को आठ बजे लोडिंग करो और सुबह छः बजे पाँच बजे गाय उतार दो। इनको धूप का डिस्टेंस ना होने दो, क्योंकि गाड़ी में ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है तो मतलब एनिमल फिर ख़राब हो जाता है सर।
जे गायें कौन से ब्यांत में है जी?
सर फर्स्ट में है सर। और जो भाई ने आजकल हमने क्या कर रखा है सर, सीमन का बनाने बंद कर, क्योंकि आजकल कॉपी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। अभी ये हमें बता दिया, ये पूछ लिया, ये सीख लिया, वही बोल देते हैं, उनको पता किसी बात का नहीं होता।
दांतों में
दांतों में सर दो दांत था, फर्स्ट लैक्टेशन में है, मिनिमम थर्टी लीटर दे देगी सर।
कितना दूध देगी पहलवान? क्या रेट पे सेल करी है?
सर थर्टी लीटर सेवेंटी की सर। और कंपैक्ट आर्डर लेग स्कोर देखो, गाय का बॉडी वेट, हाइट, ब्रीक सिंगल हड्डी की गाय बोलेंगे सर। और पिंक नोज, टॉप ब्रीड के एनिमल है, इसको किसी भी एरिया में सर्वाइव करने के लिए सूटेबल है सर। इनके इम्यूनिटी सिस्टम हैवी रहता है, ऐसा नहीं है इनका इम्यूनिटी सिस्टम लो होगा तो किसी एरिया में सूटेबल ना करेगी सर। आर्डर देखना सर, ऐसा फॉरेन की गाय के अगर सर्च करोगे ना सर तो फॉरेन की गाय के ऐसा ऑर्डर लगा होगा जैसे इस गाय के ऑर्डर लगा है सर। और अच्छे एनिमल लो, दो कम ले लो, मेरा हर रोज सजेशन यही है कस्टमर को अच्छे ब्रीडेड एनिमल लो, दो कम ले लो, ताकि आपका जाके फार्म आगे जाके सक्सेसफुल की तरफ जाए। क्यों हमारे पास कस्टमर कम नहीं होता, क्यों हम कस्टमर को सक्सेसफुल जाते हैं? क्योंकि हम बोलते हैं कस्टमर को बोलते हैं अभी एक कम ले लो पर यंग एज लो, दो दांत चार दांत, क्योंकि वो सर्वाइव कर जाती है उनके जाके, कोई उनको प्रॉब्लम नहीं आती, Milking की प्रॉब्लम नहीं आती। अगर आदमी का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है तो उनको भी वो प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि इम्यूनिटी सिस्टम उनका हैवी रहता है। सेकंड की सेकंड की है सर, और एट्टी ट्वेंटी है ये, दांतों में छः दांत है सर।
जी दांतों में जी कितना दूध निकालेगी?
सर ये 25 से लेके बॉडी वेट देखो सर, बॉडी वेट तो इसका बहुत बड़ा है, हांचल का गैप भी बहुत बड़ा, आर्डर भी बहुत बड़ा है। बॉडी वेट देखो, अगर हम लगाएंगे ना सर क्रॉसिंग वाली, थोड़ा सा क्रॉसिंग 80 20 क्रॉसिंग है सर, 25 से लेके 30 लीटर बीच की निकलेगी।
पच्चीस कह रहे हो या पच्चीस से ऊपर करेगी?
मैं आर्डर को बोलेगा कोई भी अदर वीडियो वाला ये सर हम 68 की दे देंगे सर, अवेलेबल है सर।
क्या रेट पे सेल करी है जी? सेल के लिए अवेलेबल है
और ये मैं जो बात बोलूँगा क्रॉसिंग वाली को क्रॉसिंग ही बोलूँगा सर। इसमें क्रॉसिंग का कान बड़ा है, इसका चमड़ी थोड़ी सी मोटी है सर, क्योंकि हमारा मिसगाइड करने का काम नहीं। मिसगाइड किस लिए करें? मिसगाइड उनको करते हैं जिनके पास काम नहीं होता। हमारा भगवान की दया से अच्छा काम करते हैं सर, बहुत काम पड़ा है, पेंडिंग में पड़े ऑर्डर सर, मान नहीं करते, क्योंकि अगर आज कस्टमर को मिसगाइड करेंगे ना सर, कितने दिन मिसगाइड कर लेंगे, दो दिन कर लेंगे, चार दिन कर लेंगे, नेक्स्ट डे किसको मिसगाइड करेंगे सर? सच्चाई पे धंधा चलता है, सच्चाई पे लेके आ रहे हैं।
जी। गाय कौन से ब्यांत में जी?
फर्स्ट की है सर, दांतों में दो ही दांत है और विद टैगिंग सर, सारा रिकॉर्ड है हमारे पास।
दांतों में जी
हमारे पास जो भी एनिमल लोगे ना सर, आपको टॉप टॉप सर तीस लीटर निकालेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे सर।
कितना दूध देगी जी गाय? सेल करिए या सेल के लिए?
सेल करी है सर, ये यूपी में जा रही है सर, सेवेंटी की दी है सर।
यूपी क्या रेट पे?
चैलेंज रहता है ऐसे रेट में ऐसी ब्रीड आपको कहीं से मिल जाए तो मैं बोल दूंगा भी हाँ भी हम Punjab में इससे कम देने वाला है, लेकिन ब्रीड हो, खाली कलर ना हो। कलर तो ब्लैक एंड वाइट क्रॉसिंग का भी होता है, लेकिन ब्रीड ले जाओ सर, दो कम ले जाओ, ब्रीड लो, क्योंकि आपका फार्म सक्सेसफुल करना है ना। मैं यंग एज को यही बोलूँगा, अगर आपने फार्म सक्सेसफुल करना है तो ब्रीड ही रखनी पड़ेगी आपको, क्योंकि ब्रीड ही नहीं दूध निकालना है, क्रॉसिंग वाली ने दूध नहीं करना। जितनी ब्रीड रखोगे सर उतना फार्म सक्सेसफुल होएगा आपका, आ, फार्म का डेवलपमेंट होगी, आगे इसने बच्चा अच्छा देना है, इसकी ब्लड लें। अच्छा, कोई भी गाय का आप बैकग्राउंड लेना चाहते हो, डिटेल लेना चाहते हो, हमारे पास आओ। आप दो दिन रुकना चाहते हो फार्म में, हमारे में रुक के बैकग्राउंड डिटेल करके कोई भी टेस्टिंग करवाना चाहते हो टेस्टिंग करवा लो। हम बोलते नहीं है टेस्टिंग करवाना है, जो आपको अच्छा लग रहा है वो टेस्टिंग करवा लो सर। बात ये है, फर्स्ट की है सर, दांतों में दो दांत है सर, बोलते नहीं है सर हम दो दांत है, आप, आ, मैं आपको दांत चेक करवा, दांत चेक करवा सर, मिनिमम थर्टी लीटर दे देगी।
जी गाय कौन से ब्यांत में जी? दांतों में जी कितने दूध की रहेगी? कितना दूध देगी जी?
अभी निकाला नहीं, पूरा नहीं किया सर, पूरा करेगी।
दो दांत है, ठीक है।
दो दांत है, वो आधा दांत है सर, सेवेंटी की देंगे सर।
क्या रेट पे सेल करी है जी? सेल के लिए
जी जी, सेल के लिए अवेलेबल है। और आर्डर देखो सर, अडर देखो, अडर की शेप देखो, बनावट देखो गाय की। सर हम भी एनिमल सेल करते हैं और भी अदर वीडियो में कंपैरिजन किया करो, कंपैरिजन करके फिर इधर आओ, फिर आप एनिमल Milking करके, फिर Milking करके लेने चाहो, Milking करके अगर दो टाइम एनिमल दो टाइम चार टाइम रुक के फार्म में लेके तो रुक के ले सकते हो सर। हम Milking करवा के एनिमल हर टाइम हमारे पास अवेलेबल रहते हैं, चाहे जितना टाइम मर्जी Milking करवाओ, हमें कोई इशू नहीं है, क्योंकि हमें अपनी गाय पे मान रहता है, गर्व रहता है भी हमें ये इतना Milking कर देगी सर। कोई झूठ मूठ का धंधा हमारी ब्लड लाइन में नहीं है सर। झूठ का धंधा दो चार दिन चलता है, क्योंकि गर्मियों में धंधा चलाना तो सच्चाई पे रख के बहुत मुश्किल से नाम यहाँ पे पहुँचा, नाम कमाया। अगर अगर इसको लो लेवल पे जाना चाहेंगे तो हम इनके झूठ मूठ का धंधा करेंगे सर, क्योंकि सच्चाई पर धंधा चलता है, ईमानदारी का धंधा बहुत लॉन्ग टाइम चल सकता है। देखो जी अभी गर्मी का मौसम है, गाय फार्म में भेज दी, कुछ गाय तो अभी और भी है, तो जितनी कि चार पांच गाय आपको चला के दिखा दिया। और हमारे पास जो भी एनिमल मिलेगा ना क्वालिटी वाला मिलेगा, लो क्वालिटी का एनिमल हम परचेजिंग ही नहीं करते। टॉप के ब्रीड होंगे सर, अडर लेग स्कोर के मामले में, अडर के मामले में, बॉडी वेट के मामले में, फेस क्वालिटी के मामले में, फर्स्ट लैक्टेशन दो दांत चार दांत, ऐसा नहीं है अभी होगी थर्ड लैक्टेशन में बोल देंगे सेकंड, किसी के भी दांत आप चेक कर सकते हो सर, दो दांत से चार दांत से ऊपर नहीं है। जा ये खीरी है सर, ये दो, दो दांत चार के उठा रही है सर, दो, दो, दो दांत है सर, ऐसा नहीं है भी आपको बोल देंगे दो दांत है जो होगी सिक्स टीथ है। ये सर्वाइव करने का कारण सबसे बड़ा यही है सर, दो दांत चार दांत। अगर किसी भी एरिया में 45 के टेम्परेचर में भी जाएगी ना, नॉर्मल बात है इनके लिए सर। इनका इम्यूनिटी सिस्टम है, इनका बॉडी वेट, इनका Milking, ऐसे अडर से मस्टाइटिस नहीं आएगा, सबसे बड़ी बात ये है। गर्मियों में जो मस्टाइटिस की प्रॉब्लम आती है ना सर, ऐसे अडर को मस्टाइटिस नहीं आएगा। जो अडर ज़्यादा ऐसे ऐसे करता होगा सर, उसको मस्टाइटिस की प्रॉब्लम आएगी, थनैला रोग आएगा, गाय सर्वाइव नहीं कर पाएगी, गाय को बुखार होगा। तो कहीं से भी गाय परचेजिंग करो, यंग एज परचेजिंग करो।